नमस्कार दोस्तों, बहुत साथ आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की video में हम बात करने वाले हैं कि WhatsApp ने अपने एक Feature का नाम बदल दिया है। जी हाँ, नाम चेंज कर दिया है WhatsApp ने अपने एक Feature का। दोस्तों क्या वो Feature है उसकी डिटेल हम आपको इस video में देंगे और आपको बताएंगे कि वो कौन सा Feature था जिसका नाम अब बदल चुका है। दोस्तों सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की अच्छी वीडियो आप तक लगातार मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि WhatsApp को जब हम किसी दूसरी डिवाइस के साथ कनेक्ट करते थे, जैसे कि दूसरे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते थे या किसी दूसरे मोबाइल के साथ कनेक्ट करते थे, तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता था Whatsapp web का, जो आपको ऊपर तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको दिखाई देता था। लेकिन अगर आप यहाँ तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कोई भी Whatsapp web का ऑप्शन नहीं मिलेगा। दोस्तों वो क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उसका नाम अब बदल चुका है। दोस्तों यहाँ पर Whatsapp web की जगह पर अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है लिंक्ड डिवाइस। लिंक डिवाइस का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है। जब आप यहाँ पर लिंक डिवाइस के बाद ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का एक पेज आ जाता है, जो कि पहले हम Whatsapp web के ऊपर क्लिक करते थे तब हम इस तरह के पेज को देखते थे और एक क्यूआर कोड आता था। तो दोस्तों यहाँ पर अब लिंक डिवाइस का एक ऑप्शन आता है, उसके बाद आपको इस तरह का एक पेज मिलता है जहाँ पर आप अपने WhatsApp को दूसरी डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि कंप्यूटर या दूसरे मोबाइल के साथ। तो यहाँ पर आपको लिंक डिवाइस का एक ऑप्शन मिलता है। जैसे ही आप यहाँ पर लिंक डिवाइस का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड बनाने के लिए कहा जाता है, जिसमें आप अपने फिंगरप्रिंट को यूज़ कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट्स को आप यूज़ करने के बाद यहाँ पर ये अनलॉक हो जाएगा और अनलॉक करने के बाद आपका एक क्यूआर कोड खुलेगा और क्यूआर कोड खुलने के बाद आप यहाँ से कोई सा भी डिवाइस के साथ अपने WhatsApp को लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक जानकारी थी आप लोगों के लिए कि WhatsApp ने अपने एक Feature का नाम बदल दिया है, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग हमसे पूछ रहे थे कि Whatsapp web का हमें ऑप्शन नहीं मिलता। तो दोस्तों इसीलिए नहीं मिलता क्योंकि उसका नाम यहाँ पर चेंज कर दिया। तो इस तरह से आप Whatsapp web का जो काम था वो यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी ये जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसके बारे में जान सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई अच्छी वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।